सस्तिक आलजी सारानू स्वागते तड़ा यम तड़का पंजाबी कुकिंग देविच्छ आज बनावागे आपा रेस्टरंट स्टाइल शाही पनीर जे हाले तक तुसी मेरे चैनल नो सब्सक्राइब नी कीता ता प्लीज मेरे चैनल यम तड़का पंजाबी कुकिंग नू ज ते सब्सक्राइब पहले आपां कडाई विच पावाँगे दो चम्मच बटर तो उसी बटर दी जगा दे दो चम्मच देसी के ओविपा सकते यो ति हुट बटर हलका जा मेल्ट हो गया है ते एथे कुछ आपा साबद मसाले ले हान अद्दा चमच ले आए जीरा एक किंच पास लेह आपा दाल जी ड robust लॉंग ला हन ऐक लिह ह coupled आपा फो दीला ची तपाउल हम आपा काले मिर्च पागेर अपाय या बीच पादवांगे ती थी लूटा जा पाय फॉप्राइक रिरह मांगे ते दो मिनिट आपा लो फ्लेम दें उपर इंदानू फ्राइ करना है साथ तो आथ आपा लसने आ कल या हाल थोड़ा जी आप्पाइथे अद्रक लेह ते इन्नोड़ केसे पढ़े थे इनन अता इसी ते इन्न आ इस ते आप आपाये तो वी मीडम फ्लेम दी उपर फ्राई कर लवांगे ते काज जो बिल्कुल ऑप्शनल हान तो सेस्टों बिना भी सबजी बना सकते ओ तो अपा पावांगे थे चार प्याज मीडम साइज दे तो से यंदा नू किसे भी शेफ बिच कट सकते ओ तो अपा यंदा नू फ्राई कर प्याज नू गोर्डन ब्राउन नहीं करना तो प्याज दा कलर चेंज हो गया है तो दो हर्यां मिर्चा आप इस तरह लंबियां कटके पाद वांगे ते तीन टमाटर आपा मीडम साइज दे कटके पाद वांगे तो माटर तुसे तीन तो चार पासक देओ ते नमक ते हाले तीन तो चार मिनिटा पासके तरह पकावांगे यहन्नू हाई फ्लेम देओ उपर ते होण आपा टाक्य पकावांगे लो फ्लेम देओ पर जोतों तक की टमाटर जेड़िया सॉफ्ट नहीं हो जानदे ते होण 10 मिनिट तो आपा टाक्य पका रहे हाँ तो आपा 10 मिनिट बाद चेक कर लिने हाँ ते होण टमाटर बहुती वधिया सॉफ्ट हो गया हन ते प्याज वी जेड़े हन इना दा वी करंच खतम हो गया है ते बहुती वधिया तड़का साड़ा जेड़ा है और सॉफ्ट हो गया है ते होण आपा इते गैस दी फ्लेम बंद कर दवांगे ति होण आप आए दिविच तेज बत्ता दाल चिन नी ति इलाची नो रिमूव कर दवागे यानि की बार कर दवागे क्योंकि आप आए नो होण मिक्सी विच पीसांगे ति होण आप तड़के नो प्लेट दे विच कड लवागे ते नो चंगी तरह न थंडा कर लवागे ति होण साड़ा तड़का चंगी तरह थंडा हो गया है तो होण आप आए नो मिक्सर जार विच पाके ग्राइट कर लवागे थंडा तड़का करना बहुत जिरूरी है नेत ज़र गर्म गर्म तड़का से पीसा अगे तो हो एकदम बाहर भी आ सकदा है काप दे विच्छों त्योड आपा एन्नों पीस लवागे इसे तरह पाणी बिल्कुल निपोणाया दे विच्छ त्योड देखो तुसी प्यास ते टमाटर दा पेस्ट बहुत ही विद्यत्यार होया है त्या आप एन्नों बिल्कुल ब्रीक पीस लिया है चंगी तरह एन्नों ब्रीक करना है त्यया आप ए थेक बाउल लिया है एते विच पाणागे एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च अब्दा चमच पाणागे आपा हल्दी प्याओडर प्याँ प्योण चमच पाणी आपा प्योच अब्दा चमच पाणी पाके इसन्नों चंगी तरह नहीं मिक्स कर लाँगे ते दो चमच पाणी दे होर पावांगे ते नो चंगी तरह ना आपां मिक्स कर लवांगे ते अपा इते मसालियां दी पेस्ट त्यार कर ली है इस तरह दी चाहिदी है बहुत ज्यादा पतला नी करना है ते अपां कडाई विछ पावांगे चार वड़े चमच तेल दे तो उसे इते कोई वी कुकिंग ओयल यूज़ कर सकते हो ते तेल हलका जा गर्म हो गया है ते आपाई दे विच्चे मसालिय वाली पेस्ट पादवांगे ते फ्लेम न आपा बिलकुल लो रखांगे नेततत सड़ी मसालिय जडेया तो जल जानगे ते कोई शाइकटिन आपाई नो फ्राई करांगे लो फ्लेम दे उपर मसालिया नो बहुत ज्यादा फ्राई नहीं करना है हलका जाबर्स नो फ्राई करना है तिहुने दिविच टमाटर ति प्यास दी पेस्ट पाद वांगे जड़ी आपा ग्राइंड करके रखी सिगी तिहुन आपा एन वी चंगी तरह ना मिक्स कर लांगे तिह फ्लेम नो आपा इते मीडियम रखांगे तिह लगात आरा पाइस मसाले नो इसे तरह नाड लांदे रखांगे ओदों तक का पैन नो फ्राइ करना है जड़ों तक की जड़ा तड़का है वो तेल नी शट दिन्दा तिह तड़का साड़ा बहुत ही वद्या पूच गया है तो होन तड़के ने तेल वी शाट दिता है तिक वांटेटी वीच भी तड़का साड़ा काट गया है तो होन साड़ा तड़का बिल्कुल त्याहार है ते वोड़ा पाइदी वीच अद्दा का पाणी पाद वांगे जड़ा मिक्सर ग्राइडर वीच मसाला सीगा होतो ओके ते चंगी तरहना मिक्स करांगे ते हाले आपा लगा तारेनों हिलोंदे रवांगे तीन तो चार मिनट ति उन एक कप पाणिया पाइदी में जोर पावांगे ते चंगी तरहना मिक्स कर लवांगे ति उन उबाड़ा आचुक्या है ति उन आपाइथी एक कप फ्रेश क्रीम पादवांगे यह में बजार्दी क्रीम जीड़ी यूज किती है तो उसी यह जगाते कार्दी फ्रेश मलाई भी यूज कर सकते हो जब तुसी मलाई पा रहे हो तो भी तुसी एक कप जुरूर पाएओ ते चंगी तरहना मिक्स कर दवांगे तो फ्लेम आपाइथे मीडियम रखांगे ति उन आपाइथी एक बड़ा चमत चिन्नी पावांगे क्योंकि शाही पनीर विच थोड़ी जी मिठा सुन दिया है इस करके चीन्नी जूर पाएओ तो आपाइथे पावांगे दो चम्मच ट्मैटो कैचप इदन टेस्ट बहुत ही वदियां होंदा है शाही पनीर न तो उसे चीन्दी जागा थे थोड़ा जया गुड़ भी पाँ सकते हो तो आपा चंगी तरह इना सारे चीज़ानों मिक्स कर लवांगे इस वाद свободन लू सारे दे विच नमग पावांगे नमग चेक करके ही पावांगे क्योंकि असी पहला बहुत नमग पाया छी गाव तो इदे विच पावांगे आपा पांक सूरी मेथि एक चम्मच तो थोड़ा जीहां प्रीक्टिया होया हाराता थो नहा पावांगे तो इनना साने चीज़ानों चंगी तरह ना मिक्स कर लवाँगे तो आप आप आएनो टाक्ये पकावाँगे तीन तो चार मिनट मीडिम फ्लेम दे उपर ता के जड़ी साथी ग्रीवी है और थोड़ी जही थीक हो जावे तो आप आप चेक कर देया देखो ग्रीवी नो बहुत ही वदिया बॉयला गया है थोड़ा पाई देविच पावाँगे 500 ग्राम पनीर कट्ट्या है ऐस्ता क्यूबस देविच थोड़े ज मैथे पीस वड़े ही कट्टे हन क्यूंकि शाही पनीर ज थोड़े ज पीस वड़े ही पैन दे हन थोड़ा पैन नो मिक्स कर लवाँगे थोड़ा पाई कवर फिर एन्नो टाक्य पकावाँगे 3-4 मिनट लो फ्लेम दियूपर ताकि जड़े मसालना दा फ्लेवर है उपनीर दे अंदर अबजोब हो जावे ते होन 3-4 मिनट हो गे हन तो अपन एक वर देख लेने हैं होन साड़ी सबजी बिलकुल त्यार है बहुती वद्या सड़ी शाही पनीर दी सबजी बनी है मैं बिलकुर रेस्टरान स्टाइल तुसे देख सक दियो ग्रेवी बहुत ही वद्य थिक हो गई है तो बहुत ही अच्छी टेस्टी डिलिशन सब्जी सड़ी रेड़ी है तो यह थे शाही पनीर नो मैं के सर्विंग बावल इस ट्रांसफर कीता है तो एदे उपर पावांगे ब्री कट्या हाया तो थोड़ी जी पावांगे दूपर फ्रेश क्रीम ना आप पाए नो डेकुरेट करांगे तो अनो मेरी शाही पनीरदी रेस्पी किस तरह लगी मैंनो कॉमेंट से जो दसना तो मेरे चैनल यहम तटका पंजाबी कुकिंग नो शो सब्सक्राइब करना तो फिर मिल देक नवी रेस्पी देनाड़ उदों तक लिसा स्रीकाल